महा भारत के कई ऐसे प्रसंद हैं, जिनमें सुखी जीवन के सूत्र बताए गए हैं। अगर इन सूत्रों को जीवन में उतार लिया जाए, तो हम कई समस्याओं से बच सकते हैं। यहां जानिये अहंकार से जुड़ा महा भारत का एक प्रेरत प्रसंद। इस प्रसंद में श्री कृष्ण ने अर्जुन को समझाया था कि घमंड नहीं करना चाहिए और शत्रु को छोटा न समझें। अर्जुन और कर्ण के बीच युद्ध हो रहा था। दोनों ही योद्धा पूरी शक्ती से लड़ रहे थे। अर्जुन के बान के कर्ण के रथ पर लगते तो उसका रथा 20 से 25 हाथ पीछे खिसक जाता था। जबकि कर्ण के प्रहारों से अर्जुन का रथ थोड़ा सा ही पीछे खिसकता था। जब कर्ण का बान अर्जुन के रथ पर लगता, तो श्रीकृष्ण उसकी प्रशंसा कर रहे थे, लेकिन अर्जुन के प्रहारों पर वे चुप रहते। श्रीकृष्ण के मुख से कर्ण की प्रशंसा सुनकर अर्जुन से रहा नहीं गया। उसने श्रीकृष्ण से पूछा कि है केशव जब मेरे बान करण के रथ पर लगते हैं तो उसका रथ बहुत पीछे खिसक जाता है जब इक उसके बानों से मेरा रथा थोड़ा सा ही खिसकता है। मेरे बानों की अपेक्षा करण के बान बहुत कमजोर हैं फिर भी आप उसकी प्रशंसा क्यों कर रहे हैं। श्री कृष्ण ने जवाब दिया कि तुम्हारे रथ पर मैं स्वय बैठा हूँ। उपर ध्वजा पर हनुमान जी विराजित हैं। रथ के पहियों को स्वयन शेशनाग ने पकड़ रखा है। इन सब के बावजूद कर्ण के प्रहार से ये रथ थोड़ा सा भी पीछे खिसक रहा है, तो इसका मतलब यही है कि उसके बान कमजोर नहीं है। तुम्हारे साथ मैं स्वय हूँ और कर्ण के साथ सिर्फ उसका पराक्रम है। फिर भी वह तुम्हें कड़ी टकर दे रहा है। इसका मतलब यह है कि कर्ण बिलकुल भी कमजोर नहीं है। यह बातें सुनकर अर्जुन का घमंड तूट गया। इसलिए अहंकार से बचना चाहिए, कभी भी दूसरों को कमजोर न समझें। तो हेलो दोस्तों आपको वीडियो काफी पसंद आया होगा, वीडियो अच्छा लगा होगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और फ्रेंस को शेर करें, अगर आपको कुछ प्रॉबलम है, तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करें, तो फिर मिलता हूँ आपको एक नई वीडियो में धन्यवाद